लोकसभा चुनाव में BJP ने Mamata Banerjee के गढ़ पश्चिम बंगाल में सेंधमारी की थी, जिसने टीएमसी प्रमुख की नींद इस कदर उड़ाई कि वो 1.5 साल पहले ही विधानसभा चुनावों की तैयारियों में जुट गई हैं, जिसके मद्देनजर वो जनता से जुड़ने के लिए कई अभियानों का सहारा ले रही हैं। टीएमसी के Didi Ke Bolo अभियान को तो इस एक महीने में ही इतनी सफलता मिल गई जो BJP की परेशानी बढ़ा सकती है। एक रिपोर्ट देखिए। भारतीय जनता पार्टी ने पश्चिम बंगाल में पहले सेंधमारी की और फिर टीएमसी के नेताओं को कमल थमाया। इससे सूबे की मुखिया काफी परेशान थी, लेकिन Mamata Banerjee ने भी इस मुश्किल से उबरने के लिए और पार्टी को मजबूत बनाने के लिए कदम बढ़ाने शुरू कर दिए। इधर BJP टीएमसी नेताओं को BJP की सदस्यता दिलवा रही थी, तो वहीं Mamata Banerjee अपने अभियान के तहत लोगों से जुड़कर उनकी समस्याएं जान रही थी। इसके लिए उन्होंने Didi Ke Bolo अभियान की शुरुआत की, जिसे शुरू हुए एक महीना बीत चुका है। दीदी के बोले अभियान को उसके पहले ही महीने में जबरदस्त प्रतिक्रिया मिली है। अभियान के तहत 10 लाख से ज्यादा लोगों ने पार्टी नेतृत्व से संपर्क किया है और अपनी शिकायतें दर्ज कराई। मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ने इस जबरदस्त प्रतिक्रिया को लेकर राज्य के लोगों को धन्यवाद दिया है। तृणमूल नेतृत्व की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि पिछले एक महीने में राज्य भर से 10,00,350 लोगों ने Didi Ke Bolo मंच के माध्यम से दीदी और उनके कार्यालय से संपर्क किया और इस पहल की प्रशंसा की। सरकार और पार्टी के लिए सुझाव दिए, शिकायतें दर्ज कराएं। लोग चाहते हैं कि सरकार या पार्टी उनका समाधान करें। आपको बता दें कि Didi Ke Bolo यानी दीदी से बात करें एक हेल्पलाइन है, जिसके माध्यम से लोग अपनी शिकायतों को सरकार तक पहुंचा सकते हैं। अभियान की सफलता को लेकर तृणमूल सुप्रीमो ने ट्वीट किया, Didi Ke Bolo मंच के माध्यम से लोगों की जबरदस्त प्रतिक्रिया को लेकर मैं भाव विभोर हो गई हूँ। पिछले 30 दिनों में 10 लाख से अधिक लोगों ने हमसे संपर्क किया, हमारी तारीफ की, सुझाव दिए और शिकायतें भी की। हम उनके बहुमूल्य सुझावों पर ध्यान देने और ओवर टाइम काम करके उनकी शिकायतों को एक हद तक संभव तरीके से हल करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। आपको बता दें कि ये अभियान चुनावी रणनीतिकार Prashant Kishor के दिमाग की उपज है और वो सूबे के विधानसभा चुनावों के लिए टीएमसी के लिए रणनीति तैयार कर रहे हैं, जिससे BJP की मुश्किलें बढ़ना तय है। db live ki report.